अपिरेवर नाम किसा है? वोज़े का नाम है this one, कि इसी तो अनल देवल देखे है नो अंगद अच्छ राइवर् ऐस अख लाइशनum अच्छ थूच नाम किसी ने कि फॉरेवर के आ है? फॉरेवर इस बिसनस है या फॉरेवर कंप्री यह नो नो, forever is a unique lifestyle, forever एक अलग जिन्दगी विया नाम है, forever के लोगों की सोच अलग है, उनकी बाते अलग है, उनकी काम करने का तरीका अलग है, forever के बोड़े दुनिया में best है, forever company best है, forever का system best है, forever के लोग best, right? अब एक बाते जिहां करते हैं, आपने जबाद इस business में handle करते हो, मेरे senior बोलते हैं, कि अगर आप सोने का व्यापार कर रहे हो, घीरे का व्यापार कर रहे हो, तो ready में रखके मत ले लो, अजी क्या करो, अगर आप ready में रखके सोना लेके जाओंगे, गली वेली कि सोना ले लो सोना ले लो, तो लोग ना doubt करेंगे, आप पर भी, आपके सोने पर भी, और जो product है न, वो ऐसे करके नहीं देना किसी को आप ले, सर ले लो, ऐसे करके नहीं, ऐसे करके देना, तर याप लीटिए, और ये काम कोता है, जब आप profit के लिए काम करते हैं न, तब आप गलन चीदे करते हैं, तब आप एक salesman बन जाते हैं, लेकिन जब आप किसी व्यक्ति विशेश का फैदा सोचते हैं, उसके बारे में उसके dreams, उसकी body, उसकी health, उसका बदा, तब आप एक salesman नहीं होती, तब आप एक परिष्टे के रूप में किसी के घर जाते हैं, अगर आप अपने पाइडे के लिए business कर रहे हैं, लोगों की sponsoring कर रहे हैं, लोगों की जोड़ रहे हैं, तो ये जो income आपको आ रही है, चाहे आप manager level पे ही क्यो ना हूँ, चाहे आप 1 लाग के level पे ही क्यो ना हूँ, दो लाग के तरह से क्यो ना हूँ, ये temporary हैं, लेकिन अगर आप लोगों के लिए क्यो ना हूँ, ये temporary है, लेकिन अगर आप लोगों के लिए काम कर रहे हैं ना, ये permanent है, आप अपने लोगों के लिए काम करेंगे, तो आपका business मनने के बाद भी मरेगा नहीं, उनके लिए काम की दे, आपने आपको समर्कित कर दीजिए लोगों के बती है, फिर के business का भी मन नहीं सकता, इस 11 साल की journey में, मेरे सब बहुत सारी दीजिए, मेरी शुरू की कफिती तो शायद सभी न सुनी होगी YouTube में, कि मैंने कहते कहते इस दिनन तो किया, मेरे सब वीडियो आया है, आप सब को बता और 2000 बार, मैंने challenges में वीडियो आप में बोला है, यह बड़ा challenge वीडियो दे रहा है, इसको फोड़े challenge ओर दो है, और challenges आए, और वो पहले से ज्यादा पढ़े, कंपनी के product out of stock, team में negativity का फैलना, और इस पर है कि इस दो मैंने कभी चीवल को प्यास नहीं किये थे, मैं साब दिर का आत्मी हूँ जो बोलना ह मुझे बोलके चलाया तो मोगले दिन भूल जाता हूँ, क्या भूलाता हूँ, लेकिन प्याना सारों की सबसे वड़ी सीख है मेरी, इस दुनिया की सबसे कीमती चीज इनसान है, अगर मेरे विचानों से कोई की मद्वेद रखता हो तो प्लीज उसको personally ना दे, हर आत्मी का अपना point of view होता है, इस सोचने का तरीका होता है, और वो उसको बोलने के लिए अजाद भी में, हिंदुस्तान में, तो मैं अपना point of view रख रहा हूँ, आप जिस रिक्षे में भी आया होना उसके प्रति आपको आभारी रहना चाहिए, सवाल ये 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 को 20 उर्फे क प्रति पहस्का होता है, पर आज उस लिक्षे में की वज़े से 20 उर्फे के आपनी की वज़े से आपके सहुलियत है, जूद वाला आपके घर आता है, आपको उसके पर किया वाहरी करना चाहिए, ये मिली दूसरी सीख है जिन्दगी में कि इस दुनिया में आने के बाहर र कि अधिन नोपरी करता है दुनिया का हर काम अच्छा है जो भी एक काम कर रहा है चाहे हो मुझी ओ जॉब कर रहा है जो बिजनस कर रहा है कहते ही वह अपने पर पाल रहा है वह अच्छा इंसान है तो उसकी इज़ब करें और अगर सुचो आप एयरपोर्ट आज हम लोग इंटरनेशन ट्रेवल करते हैं अगर पासपूर्ट लेके एयरपोर्ट जाते हैं और वहां पे सर्विसमें ना बैठा होता तो हम क्या करते हैं अब पैसे पैंक में आते हैं आप चेक पैंक जाते हैं वहां के कैशिएर ना बेठा होता आप क्या करते हैं कि आपको सुभा ट्रेंट फगेंडी दिल्ली जाना है आपके पाता पिता जी बिमार है वहां के पहुंसकर पता लगता है जी ड्राइवर की आज नानी बिमार है तो वह थोड़ा लेड आएगा कैसा लगता तो मैंने ये शीखा है कि हम सबना दूसरों कर दिर्वाग है पुरे तरीके से हाँ जी आप है तो मैं हो और आप नहीं तो मैं भी नहीं तो ये दूसरी चीज़ है कि जब आप दूसरों को महर्म लेंगे, दूसरों की इज़ब करेंगे तो बदले में आपको वही मिलेगा लोग आपको महर्म लेंगे, लोग आपकी इज़ब करेंगे आप दूसरों को चीट करते हैं, दूसरों को कुछ चेवने की कोशिश करते हैं, दूसरों का पाइदा उठाने की कोशिश करते हैं गूम के नहीं नहीं आपके पास की वही आया है क्योंकि हर सेथ के लिए एक समाज़ियर भर्मान में बनाया हुआ है है सब लोगों से प्यार करते हैं उसके वाइदे के बारे में सोचते हैं लिए काम करते हैं आप को है बोहुद सज्दे। दूसरी शीद के इस बिजनस में आने के फार दीसरी चीज जो मेंटे लाइनक में रियलाइस कि उसका होना कि बहुत ज्यादा जरूर मतलब है झाइन कि एक्स्ट्रा ऑडिनरी की जुर्णी ए उसके लिए चीज़ को ना बहुत जरूरी है कितने लोग ordinary से extraordinary बनना है चैसले है जो इक लाग कमा रहा है वो दस लाग एक करोण को सकता है जो अगर उसके पास सही कोच हो और वो अपने आपको सोज के परती समर्बित करते हमारी देशी बात में बोले हैं तो गुरू, जिसके पास एक शाही गुरू है, उसका मार्गे दर्शन है, और वो अपने आपको गुरू को शमर्पित कर चुका है, शमर बना समस्ते हैं? कि आसकर घ्राइब कि इसको बोलोना कि आप ऐसा करनो कि थोड़ी दर सुनता में पूछता है कि ऐसे क्यों करनों मेरे क्या पाइस है आप ऐसे क्यों बोलों को दस सवाल में जाँ मैंने चीक लिए कि गुरु अगर आपको यह बुरेरे की गड़्े में कूद जाओ तो कूद जाओ बचाने की जिम्मेवारी उस पर छोड़ दो आज बंद कर लो हो सकता है उसी गड़्े में खजाना हूँ राइट बक्राइब करका है नमतिश्च सते हैं पंव पर चेल भाड़क यह भी घ्रिकाह, कि लिए निशौइ दो हमने सकता ही कि इसका डव्लमेंट इसकी बड़ेटी सिंद पाई आपके वहां जाने से बढ़ेगी मेरे पास रहने से नहीं है ठीकिसी तरह आपका अप्लाइन में आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाने की कोशिश करता है आपका दूरू आपका पोच उसकी पास पॉजिटिव यह जरूरी नहीं है कि आपका जो डिरेक्ट अप्लाइन है ज यह कि वहां वांधी थाफ़ गाया हो गया है कि उसमें पॉझने पहुत कभी नहीं किया कि कि शुक्राइद कूटля है जो रॉप में लिकिन हर हम्लाइक आपके उपर एक successful leader बैठा है, एक successful leader, एक experienced leader, आपने सबसे बड़ा चेक देखा, 4 करोड होगा, कैसा लगा? जब इस बारे में सोच्टाओं की 4 करोड़ा चेक क्यों आया, तो मेरे दिल में सुनील गुत्ता की इसद बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि सुनील गुत्ता जी ने, टीपेस में अरुम सुनाना को नहीं पाला होता, तो सूरे से नफ यादा ही भी होता है, अरुम सुनाना जी को उस वक्त में पालना जब वो पैसा कमाते ही नहीं है, उस वक्त में भी वो फरेवर में ठिके रहे, क्यों? क्यों एक आपने विश्वास, दूसरा आपने घुरू पे विश्वास हर टेक्टी की कहानी देखो हो, पॉजिटिव था, मैंने एक शेर लिखा है, सुनना सेटे आपको, मेरा आपने लिखा हुआ है, हवा का रुख कभी तो हमारा भी होगा, हवा का रुख कभी तो हमारा भी होगा, तूपां के इस समंदर का कहीं तो किनारा भी होगा, कश्टियों का साथ मत छोड़ना, उमेद की कश्टियों का साथ मत छोड़ना, जितना काला है रात का हलेरा, उतना ही हसीन सुभा का नजारा भी होगा आपका वो जो पॉजिटिव एटिट्यूट है वो आपको आगे बढ़ाएगा मेरे साथ जब जब प्रॉब्लम आई मैंने अपने आपको और ज़्यादा मजबूत पाया पहले से बहतर पाया आज मैं वो कर सकता हूँ जो मैं दस साल पहले नहीं कर सकता था जो मैं दस साल पहले करने मैं सक्षम नहीं था आज मेरी शम्ताइन थी है उसको बोल के क्या बताना कि मैं खुद फील करता हूँ अगर तेरे min अ होता तो शायर में मझप chrom आ हुआ कर आपको जीदिट के बीडिया में में विडियो फिलते हैं वीडिया में जब हड़ा साथे करते प्रॉब्लम साथी है तो क्या होदा है उस वीडिया में से आप योड़ार्त प्रॉब्लम में था अगर प्रॉब्लम नहीं आती तो रभी पांडे के से साबित कर पादा कि मैं अजया लीडर हूँ अगर आपके लाइफ में प्रॉब्लम सी थे तो आप कैसे प्रूब कर पाओगे कि आप में दम है तो इसा पार्ट ऑफ लाइफ इसा पार्ट ऑफ गेम और उसको गेम की तरह एंजॉय करें इस्ट्रेस मतले बल्कि अपनी कपासिटी चेक करें कि चलो देखते हैं हम इसे हर जर्बाते हैं अगर आपका प्रॉस्पेक्ट आपको छोड़ के कही जाता है आपके डिस्टिबिट आपको छोड़ के कही जाता है